Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे A Boss And A Babe The Series episode 11 के spoiler के बारे में। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक थूप को जेल से छुड़ाते वक्त जब Gun पुलिस स्टेशन पर गया था, चेयर के साथ तब की फोटो इंटरनेट पर किसी ने डाल दिया था, जिस वजह से Gun की मॉम चेयर को Gun से दूर रहने को कहती है। पर चेयर के दोस्त उससे कहते हैं कि चेयर को अपने दिल की और Gun की बात सुनना चाहिए। इसलिए जब Gun चेयर को फ़ोन कर रहा था तो चेयर Gun का फ़ोन रिसीव ना करके उसके घर चला जाता है और चेयर को अपने घर पर देखकर Gun को जैसे अपनी ज़िंदगी वापस मिल जाता है। इसीलिए वो चेयर को हग कर लेता है और चेयर से प्रॉमिस करने को कहता है कि चेयर उसको कभी छोड़कर नहीं जाएगा और चाहे जो हो जाए वो दोनों एक साथ फाइट करेंगे। तो Gun को चेयर यही प्रॉमिस करता है जो Gun ने उससे कहा। तभी Gun चेयर से I love you कहता है और चेयर को किस करके उसको बेड पर लेकर जाता है और चेयर से पूछता है कि क्या चेयर भी उससे प्यार करता है। तो चेयर भी Gun को I love you कहता है। चेयर की बातों से खुश होकर Gun चेयर को किस करता है। तो चेयर उस रात Gun को अपने करीब चाहता था, इसलिए वो Gun का शर्ट उतार देता है और Gun भी चेयर का शर्ट उतार कर फेंक देता है और चेयर को इंटेंसली किस करने लगता है। फिर अगले दिन सुबह उठकर चेयर Gun को देखने लगता है और उसके नोट्स पर टच करके Gun को फील करने की कोशिश करता है। तभी चेयर को याद आता है कि पिछले रात को Gun को I love you बोलने से पहले उसने Gun को एक बार और I love you कहा था, जब Gun ने थूप को छुड़ाने में चेयर की मदद किया था। फिर वह दोनों ऑफिस जाते हैं और शायद किसी काम से चेयर Gun के कैबिन में आता है। तो Gun चेयर से मजाक करके कहता है, ऑफ कोर्स Boss, या मैं तुम्हें बेबी बुलाऊं? Gun की बात सुनकर चेयर एक पल के लिए स्टार्टल्ड हो जाता है, पर थोड़ा थोड़ा मुस्कुराने लगता है। फिर शायद ऑफिस से जाते वक्त Gun चेयर के साथ ही जाना चाहता था, इसलिए Gun चेयर से कहता है, क्या मेरे साथ जाना ठीक है? Gun की बात सुनकर चेयर कहता है, आपने ही तो कहा था अब यहाँ पर कोई Boss नहीं और कोई इंटर्न नहीं है, यहाँ पर सिर्फ मैं और आप है। इसके बाद हम एक क्यूट सीन देखते हैं जहाँ पर चेयर Gun से रिक्वेस्ट करके कहता है, क्या आप मेरे बालों को धो सकते हो मेरे लिए? अब Gun का बेबी उससे कोई रिक्वेस्ट करेगा और Gun नहीं करेगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। इसलिए Gun चेयर के वॉशरूम लेकर जाता है और बाथटब पर बिठा देता है। फिर चेयर के बालों में शैम्पू करने लगता है। चेयर के साथ रहकर Gun आजकल बहुत खुश रहता था, इसीलिए Gun चेयर से कहता है, तुम मेरा हैप्पीनेस हो चेयर, और तुम मेरा एक ऐसा हैप्पीनेस हो जो मुझे पहले कभी भी नहीं मिला। Gun की ये सब बात सुनकर चेयर बहुत ही खुश हो जाता है, साथ ही बहुत ही इमोशनल भी हो जाता है कि तभी Gun चेयर को हग कर लेता है। और इस एपिसोड के ट्रेलर में एक और सीन देखते हैं जहाँ पर चेयर अपने घर पे बेड पर सोया हुआ था और Gun उसको बहुत ही प्यार से देख रहा था।
अब ये सीन कहाँ पर कैसे एडजस्ट हुआ ये मुझे समझ नहीं आया। तो अगर आपको समझ आया होगा तो मुझे कमेंट करना मत भूलना, वरना ये सीन कहाँ पर है और क्यों है ये जानने के लिए हमें अगला एपिसोड ज़रूर ही देखना पड़ेगा, जो कि नेक्स्ट फ्राइडे को आने वाला है। ओके गाइस, इस spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और Bl spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।